नमबर 9 में क्या पूछा गया है पढ़ लेते हैं पहले अब बैटरी ओफ 9 वोल्ड तो मतलब बैटरी हमारे कितनी है 9 वोल्ड की है connected in series किसमें connected है हमारा series में connected है with resistor of 0.2 ohm 3 ohm 4 5 और 12 तो यहां पर 5 हमारे क्या लगे है हमें resistor लगे है series में connected है सामने सामने लगे है how much current would flow through the 12 ohm resistor तो इसने बोला है कि अगर हम यहां पर 12 ohm का resistor यहां पर इसको लगाएंगे तो कितना current वहां पर flow करेगा यह बताना है तो series में क्या होता है कोई साथ भी resistor लगा हूँ हाँ पर series connection में सम में क्या होता है same current flow करता है तो हम अगर यहां पर current निकालेंगे तो वह 12 ohm resistor में भी same flow करेगा तो निकालते हैं इसको solution करते हैं इसका तो हमें पता है यहां पर given क्या है हमें volt given है 9 volt है potential difference given है हमें 9 volt ठीक है यहां पर क्या प्लस करेंगे 0.2 प्लस 0.3 प्लस 0.4 प्लस 0.5 प्लस लास्ट में हमारा है 12 यह सारे किसमें हमारे ओम में हैं कि अब यहां प्लस करते हैं 5499 312 2 14 तो 1.4 प्लस 12 कितना हो गया है आप थाटीन पॉइंट 4 ओम हो गया यह हमारा resistance है, अब यहाँ पर हम लगाएंगे ohm slow, यहाँ पर क्या लगाएंगे हम ohm slow, ohm slow का होता है, resistance के साफ से r equal to potential difference upon current, अब यहाँ से हम निकाल लेंगे current, यह हो जाएगा current उपर चला जाएगा, तो यह वाली चीज नीच आ जाएगी, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा हमा kestine.four, अब हम करेंगे इणों को divide, तो यहाँ पर हमारा current हैरीं, कितना आ जाएगा, 0.67 ampere, हममें पता है current किसमें आता है, हमारा ampere unit में आता है, उसका symbol के इस होता है, यह होता है, तो यहाँ पर 0.67 current ही हमारा 12 ohm register में flow करेगा, क्यों करेगा, क्यों करेगा, क्योंकि यह हमा कुशिन के तरफ